हेलो NEET के प्राणी, तो आज हम लोग बेसिकली बात करेंगे कि BOARDS और NEET को किस तरह हैंडल करना है, क्योंकि काफ़ी अब कंफ्यूजन क्रिएट हो गई होगी सबके अंदर कि BOARDS भी आ रहे हैं and we have to prepare for the NEET. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, पूरा देखना और कुछ बातें हैं ध्यान रखना इन बातों का। तो वीडियो शुरू करते हैं फिर। देखिए, सबसे पहले ये अभी थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होगा होगा कि BOARDS के लिए पढ़ें या NEET के लिए पढ़ें। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपना एम डिसाइड करें, आपका एम क्या है। एम आपका अगर बड़ा है तो उसके लिए बड़ा डेडिकेशन होना चाहिए, बड़ी प्रैक्टिस होनी चाहिए, बड़ी मेहनत होनी चाहिए, तभी आप बड़े एम की तरफ जाएंगे। अगर आप लोगों ने NEET के लिए प्रिपरेशन करनी है, एम्स के लिए प्रिपरेशन करनी है, तो देखिए अपना पहले तो आप मोटिव तय कर लीजिए कि यार हमें इसके लिए प्रिपेयर करना है, हैं। उसके बाद जो छोटे-छोटे जैसे BOARDS वगैरह आते हैं, देखिए मैं नहीं कहता कि BOARDS इंपॉर्टेंट नहीं है, वो भी अपनी जगह बहुत इंपॉर्टेंट है and we have to score there also, हमें वहाँ पे भी स्कोर अच्छा लाना पड़ता है। लेकिन अगर आप ये सोचिए ना यार, आप तो एक लेवल ऊपर की तैयारी कर रहे हैं, यानी आप NEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं जहाँ लेवल बोर्ड से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से इलेवेंथ स्टैंडर्ड से बहुत हाई है, तो क्या आप वो नहीं हैंडल कर पाएंगे? खुद सोचिए, क्या आप वो नहीं हैंडल कर पाएंगे? क्या आप इतने आ, तरीके से नहीं पढ़ रहे हैं कि अगर आप थोड़ा सा टाइम अगर BOARDS को दे भी आए तो वहाँ पे अच्छा स्कोर ले, ले आएंगे? खुद सोचिए। देखिए अब आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों ने प्रिपरेशन अपनी, अगर मैं मानता हूँ कि 10-20 दिन पहले से स्टार्ट कर रही BOARDS की, तो मोर देन इनफ है, कोई इतना बड़ी बात नहीं है BOARDS में अच्छा नंबर लाना। तो आप खुद सोचिए, आपकी बायोलॉजी तो स्ट्रांग है, बायोलॉजी आपकी प्लस पॉइंट में जा रही है क्योंकि आपने उससे भी अल्ट्रा लेवल की बायोलॉजी आप लोगों ने पढ़ रखी है, तो आपके लिए BOARDS की बायोलॉजी थियोरेटिकल पोर्शन जो क्वेश्चंस आते हैं वो इतने टफ नहीं लगेंगे क्योंकि आपने उससे भी कई गुना टफ लेवल की बायोलॉजी आपकी प्रिपेयर्ड है। बायोलॉजी हम लोग साइड में रख देते हैं। उसके बाद बात आती है फिजिक्स की। यार फिजिक्स का क्या है, आप लोगों ने डिस्क, अगर आप लोग न्यूमेरिकल्स कर रहे हैं तो ये मान के चलिए आपके कंसेप्ट सॉलिड होंगे, और कंसेप्ट जिसके सॉलिड होते हैं उस बंदे को फिजिक्स के डेरिवेशंस ईजिली हो जाती हैं। अगर आप क्या कहते हैं थोड़ी क्या कहते हैं आप प्रिपरेशन करेंगे, आपको लीव मिलेगी, या आप लोग अभी BOARDS के लिए फिजिक्स पढ़ना चाह रहे हैं, तो आप लोगों को ये इस हिसाब से पढ़े कि आपका NEET का जो होता है पोर्शन वो भी कवर हो जाए, और साथ में जो इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है उसको भी करिए, उसको भी उतना टाइम दीजिए। अपना ट्वेल्थ का पोर्शन इतना सॉलिड कर लो अब कि आप NEET के लिए भी प्रिपेयर हो जाओ और ट्वेल्थ के BOARDS के लिए। अब रही बात फिजिकल एजुकेशन की, इंग्लिश की, यार पाँच पाँच दो दो तीन तीन दिन इसमें भी लगाओगे ना, बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे। बस अपना फोकस जो आपका एम हाई है, जो आपने सोच रखा है कि यार मुझे ये पाना है, उसके लिए डिटरमाइंड हो जाओ। नंबर यहाँ BOARDS में आपको मिल जाएंगे, आपकी बायोलॉजी स्ट्रांग होगी, फिजिक्स आप लोग कर लेंगे अगर मेहनत करेंगे। और रही बात केमिस्ट्री की, यार केमिस्ट्री मैं नहीं मानता जो NEET के लिए अगर प्रिपेयर कर रहा है उसकी केमिस्ट्री वीक होगी BOARDS लेवल की। BOARDS लेवल अगर आपने थोड़ा सा अच्छे से पढ़ रखा है ना, तो वहाँ BOARDS में आपको दिक्कत नहीं आएगी, तो आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट है।
तो आपको किस बात की दिक्कत है? आप तो एक लेवल आगे हो, ये मत सोचो। अब क्या करना है, दस बीस दिन पहले से आप लोग थोड़ी प्रिपरेशन कर दो सॉलिड तरीके से, और इस हिसाब से पढ़ना कि ये आपका लास्ट रिवीजन है for the boards and for the NEET. मतलब पूरा कवर लेना है आपको, दोनों दोनों चीजें कवर करनी है। अब देखो आपके पास है दो ऑप्शन, या तो सोच के टाइम बिता दो या तो अब कुछ करके दिखा दो। मैंने बस यही समझाना था कि देखिए आप लोग टेंशन मत लीजिए, वक्त आ गया, you have to prove yourself. Toughness बढ़ रही है तो रिजल्ट भी आप ही ला के देंगे। तो दोनों को हैंडल करें और ट्वेल्थ का पोर्शन आप इस तरह से पढ़ लें कि आपका NEET भी प्रिपेयर हो जाए और ट्वेल्थ भी प्रिपेयर हो जाए, वहाँ भी अच्छा स्कोर आ जाएगा। तो बस क्या चाहिए, थोड़ा सा टाइम, आप लोग टाइम मैनेजमेंट अब थोड़ा बढ़ा दो अपना, स्टडी आज थोड़े बढ़ा दो और थोड़ी मेहनत कर लो, दो तीन महीने का समय, रिजल्ट आप लोगों के हाथ में होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आ गया होगा कि अब आप लोगों को करना क्या है। भाई ये कि ट्वेल्थ के लिए अब आपको ट्वेल्थ का पोर्शन उठाना है और सॉलिड तरीके से पढ़ना है ताकि आपकी NEET भी प्रिपेयर हो जाए और ट्वेल्थ भी प्रिपेयर हो जाए, ठीक है। और फिर उसके बाद जितना टाइम बचेगा उसमें इलेवंथ का पोर्शन उठा लेना और एमसीक्यूज कर लेना। टाइम बहुत कम है, सोच के मत बिताओ, कुछ करके दिखाओ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।